आप साब नो सत श्रीयकाल तो आड़े सवालनां दे जवाब देन दी कोशिश कर देयां एप वीडियो शुरू करन तो पहला साड़ा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लो तांज़ा तुसी साड़े चैनल दे आ रही हैं वीडियोस तुरंथ ही देख सको हुण तुसी साड़े चैनल दे मेंबर भी बन सकते हूँ जवाइन बटन नूँ प्रेस करके ते मेंबर जली कुछ एक्स्क्लूजिव अधका आरने ते चाहे तुसी साड़े नाल निजी तोरते गलबात भी कर सकोंगे दोस्तो हुणापा सवालना दी गल कर देयां जेड़े-जेड़े सवाल साड़े नूँ पुछे गएने सब तो वद सवाल आजकल साड़ी वीडियोस ते पैंशन बारे आ रहे ने सब तो पहला सवाल नवल कोली साब ने पुछे है उना ने कहा कि बिलकुल सही कहा रहे हूँ के जेड़ी नोटिफिकेशन पंजाब सरकार ने 5 जुलाई नू पेश कीती है साड़े सामने उदे विच्छे पैंशन बारे कोई भी जिकर नहीं कीता गया दोस्तो अगला सवाल पुछे है कि गुरुबक्ष सिंग देउल साब ने उना ने कहा जी पैंशन बारे की फार्मूल है 2011 तो बाज जिड़े रेटायर होई ने 2.25 या फिर 2.58 दोस्तो मैं तो नो दाजना के ए फार्मूले जिड़े ने ओ रेटायरियां ली नहीं है गे ए पैंशनर्ज ली नहीं है गे ए हैगे ने तनखाहां दे लई पैंशन बारे 2.30 दसे गएने पेंशन वलों के या ता तुसी कती 12.15 दी पैंशन दा जिड़ी बेसिक है उसनो 2.89 नाल गुना कर दो या फिर दूसरा मेथड दस्या गया है कि क्योंकि 2011 दे विच मलाजमा नो जिड़ा फैदा होया है उसनाल जे 2.89 दे नाल गुना किती जान दी है ता पैंशन चे काफी जैदा वादा हो जेगा एस लीप एक मिशन ने किया है कि जेड़े ग्रेड पे दे विच कोई रेटैरी होया है उसनों ओस दे नवे पे मैट्रिक्स रखके रेटैर में तक इंक्रिमेंट लगा के फिर ओधी 50% जड़ी है ऐसा पैंशन केल्कुलेट कीती जावे मैथड थोड़ा जा उख है एस उपर अजे तक मोर जड़ी है वित वपा आगने ते पंजाब सरकार ने नहीं लगा फारम आए ने इस सिर्फ अजे मलाजमा लई ने क्योंकि रटैरिया या पैंशना बारे अजे नोटिफिकेशन जारी नहीं होई है इस करके रटैरिया नो जड़े के 2016 तो पहला रटैर होई ने उना ले अजे कोई भी फारम नहीं है फिर दोबारा गुर्दीब सिंग ने प बाद रटैर होई ने उना ली दा पेकमिशन ने कहा कि पैंशन दे लई कोई भी फारमूले दी लोड उना ली नहीं है क्योंकि ए मलाजम अपनी तनखाद विच बाद दा ले लेंगे एक एक सोला तो बाद एस करके जड़े मलाजम एक एक सोला तो बाद रटैर हो रहे ने उना दी पैंशन दे विच एजड़े कोई फारमूला नहीं होवेगा क्योंकि उना दी बेसिक बाद जेगी इस करके पेकमिशन ने क्या है कि सोला तो बाद जड़े रटैर हो रहे ने याने कि कि सोला तो बाद उना ली पैंशन दा कोई नमा रूल जड़ा नमा फैक्टर न मिशन लागू होन तो एक दिन पहला दी जड़ी तो अड़ी पैंशन है उसनों किसे फैक्टर ना गुणा करके तो अड़ी नमी बेसिक पैंशन आ जान दी है पर एस वार पेकमिशन ने बहुत कुछ जड़ा है दस्या है बहुत सारे रूल्स ने रेगुलेशन ने एस कारक यह दसना अजे थोड़ा मुश्किल है एकला सवाल जी सोहेल खान सामने पुछ है कि सर आई यार अगस्त दी सेलरी नाल मिलेगा दोस्तों जिड़ा आई यार है इंटरिम रिलीफ है एक एक सतारा तो दिती जारी है एक इस करके दिती जारी सी क्योंकि पेकमिशन एक इक सोल है उनों डीव हो गया सी ते उसनों साल हो गया सी के लागू नहीं हो या फिर एक एकस तारा नों सरकार ने सारे नों 5% इंटरिम रिलीफ देती सी दोस्तों जो पैकमिशन लागू हो जाना है ता इंटरिम रिलीफ जड़ी आओ बंद किती जंडी है हाँ अगर तुसी फारम नहीं परके दे रहे ता हो सकता है कि अगले महिने वी तो नू पराणी ही तंखाँ मिले ता आई यार भी जड़ा है उदे ना लग सकता है दोस्तो अगला सवाल अमरजीत कोर जी ने पुछे है हेलो सर मेरी रेटायरमेंट जून 2015 दी है ते मैं एक्स्टेंशन ते दो साल लेके 2017 चे रेटायर हुई है कि मैं नू ग्रेस्टी दा बेनिफिट मिलूगा या फिर नहीं मिलूगा दोस्तो इस सवाल काफी पुछा जा रहा है कि जड़े मलाजम 58 साल दी उमर पूरी करन तो बाद 2 साल एक्स्टेंशन लेके मैं कमेच काम कर देने कि ओना नू ओना दो साल ना एरियर जड़ा है वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा ग्रेस्टी दा लीव इन कैश्मेंट दा दोस्त तो अनू ग्रेस्टी या लीव इन कैश्मेंट दा एरियर नहीं मिलेगा तोड़ी एक्च्वर डेट ओफ रेटार्मेंट जड़ी है 2015 ही मननी जावेगी 2015 तो 17 दे दुरान जड़ी यह सर्फ तो अनू तनखा दिती जान दिया फिक्स बिना इंक्रिमेंट तो और कोई लाब दा विरोध कर रहे ने इस करके option फारम जड़े ने ओन नहीं परके दे रहे तो दोस्तों के वैलिट सवाल है कि जैसी option नहीं परके दिन देता सानू अगस्ती सेलरी कितना दिती जावेगी दोस्तों मैं आपनी वीडियो दे बिच तो अनू दस्य आप्शन फारम ती अलग वीडियो बनाई है कि पे कमिशन दी रपोर्ट तेजडी नोटिफिकेशन आई है तो अनू दो महिने दा टाइम दिता गया option फारम नू परन था होन दो महिने दा मतलब एही है कि जुलाई अगस्त दा मीना एदे बिच लंग जाएगा जे तुसी एस मीने option फारम नहीं दे है मेरे मताबक थाउनों अगले महिने भी पराणी सेलरी ही दित्ती जावेगी जे कर होना दो महिने टप जान देने लंग जान देने दे तुसी option नहीं दिन दे ता की हो वेगा ता एह होगा जो की notification चे लिख्या के जे तुसी option नहीं दिन देटा एव डिफॉर्ट त दोर द कि दोहजार सोला तो ते एस नोटिफिकेशन दे रूल नमर सत मदाबक तो अड़ी पेक जड़ी है ओफ दी डिपार्टमेंट जड़ी है फिक्स करनेगे सत जड़ा रूला देच दस्या है कि तुसी दोपेंड पच्ची किद्धा एक्ससाइज करना है दोपेंड उनाट के में में लेना है जे कर तुसी फारम नहीं परके दिन दे ता ए मन ले जावेगा कि तुसी के एक सोला तो एक्सेप्ट कर लेए पेक मिशन ते फिर तो अड़ी सैल्ली जड़ी है तो अड़ा हैड़ा एडव डिपार्टमेंट डिसाइड करेगा कि किस रूल जा रेगुलेशन द दो महिने लग जानगे इस तरह नहीं है इन नोटिफिकेशन दे बेच लिखा कि तुसी तो अड़ी को दो महिने दा टाइम है ऑप्शन फार्म परंदा जे तुसी हुन दे दने हो ता तो अगले महिने दी तनखा वद के या चेमा पेक मिशन लगके मिलेगी जे कर तुसी ज अगला सवाल सुनिल कंबोजी ने पुछा है यह सवाल जेड़ा है यह मेरी हर वीडियो ते पुछा जा रहे है बार बार पुछा जा रहे है सुनिल कंबोजी कहरे ने सर होम गार्ड दी सेलरी वी छे में पेक मिशन लगेगा सर किनी इंक्रीज होएगी सेलरी होम गार्ड इंपलाई दी दोस्तों मैं दबारा दाजना कि होम गार्ड बारे वी पे कमिशन दी रिपोर्ट दे वेची या नोटिफिकेशन चे कोई जिकर नहीं है एस उपर भी समन्दर डेपार्टमेंट जड़ा फैसला लवेगा कि इनने दी सेल्डी एन्हेंस करनी चाही दिया कि नहीं चाही दी अगला सवाल है मैं जरूर क्लारीफई करना चाहूंगा कि मेडिकल अलाउंस दे विच कोई तब्दीली होई है कि नहीं असी जड़ी शुरवात थे वीडियोस पाईयां सी जदों के पे कमिशन दी हजे सिर्फ एक नोट आया सी कि जड़ा मेडिकल पता है उसनों पांसो तो कर देता गया है असी वीडियोची भी दसताता सी पर जोदों एक मिशन दी रिपोर्ट वितव पाग कोल गयी है थे वितव पाग ने एस दे ऊपर काठा लगा दीता याने कि मेडिकल पता 500 तो हजार करना चाहिए तो नहीं किता गया सो मेडिकल पत्ता पेंशनर्स लिए वी इंप्लाईज लिए वी 500 पे ही है अगला सवाल सातनाम सिंग पुछ रहे हैं सर प्लीज एमे दसो वी जेड़े PSPCL विच कलर्क दी पोस्ट ने नमे जोईन होएने ओना दी सेलरी फुल होजेगी के नहीं देखो दोस्तो जड़ी प्रॉबेशनर्स दी शर्त है ओ सारे इंप्लाईज ते लगवे जड़े रेगलर इंप्लाईज ने पंजाब सरकार दे इसकार के तो अड़ी सेलरी फुल ता चाहे ना होए पर जेकर तो अड़ी जोईनिंग स्तारा साथ दोहजार वी तो बाद है ता तो अड़ी तो सतमा पे कमिशन लगेगा ओदे तेशी कलाग वीडियो चैनल दे पाईए तुसी जाके ज़रूर देख सकते हो जेकर तो अड़ी सेलरी फुल हो जेगी जेकर तो अड़ा प्रोबिशन दा समा पूरा हो गया ता सेलरी ज़रूर फुल होगी दोस्तो पीएस पीसेल नू लेके काफी सारे सवाल ने उना दा भी आप आपके करके जवाब दे रहे है मैं तुम दाजना के पीएस पीसेल दे विच अजे छेमा पे कमिशन लागू नहीं किता गया पीएस पीसेल जड़ा है वक्रे तोरते स्केल जड़ा है ओ अनाउंस करेगी नोटिफाई करेगी दोस्तो अगला सवाल गरिश गोवल जी ने पुझे ए सर ंडीसी रेट दे वी जड़ा है उनक्रीज होवेगा के नहीं होवेगा दोस्तो डीसी रेट दे उपर जड़ा फैसल है ओ पंजाब सरकार दा लेबर department लेया जड़ा लेबर डपार्टमेंट है वही नोटिफाई करता है डीसी रेट नूँ फिर जड़े डीसी जुन देने सबंदत जलेयां दे ओ नोटिफाई करते हैं डीसी रेट दे विच पिछले लंबे समयतों कोई तबदीली नहीं होई है पेक मिशन दे विच डीसी रेट दा पर वखरे तोरते सरकार नोटिफाई करेगी अगला स्वाल हर्जी सिंग जी ने पुछे है सर चार साला नो साला चोदा साला बारे भी स्तिती बारे दसो के पहला मांगी लगेगा के नहीं लगेगा दोस्तों जेड़ी अशोर्ड करीर प्रोग्रेशन स्कीम है जिदे विच अकर तुसी चार साल बाद नो साल तक या फिर चोदा साल तक प्रमोट नहीं हो देता ता उनों नेक्स्ट ग्रेट पे ते इंक्रिमेंट दिता जाना है वखरे डपार्टमेंट है जब वखरे रूल्ज ने एदे बारे भी पे कमिशन दी जड़ी रिपोर्ट है नोटिफिक होया है सस्पेंशन ते चल रहे है ता उदे लेई जिड़ा है पे कमिशन बिलकुल लागू होवेगा जोदों भी हो रेगुलर होंदा है या फिर जोदों भी सस्पेंशन तो बाद वह अपनी रिपोर्ट पेश कर दा है ओ उसकोल एक महिने दा समय उप्शन एक्सरसाइज क कि जेकर किसे सस्पेंशन ते चाले मलाजम नों कोई इंक्रिमेंट या कोई लाब नहीं मिल रहे है छे मापे एक मिशन अवदे ते जरूर लागू होवेगा उस्तों बाद मैं आज दा लास्ट सवाल ले रहे हैं ए सवाल पुछे हर्मन दीप जी ने पंजाब दा जड़ा म मैं पुल्स दा इन्ना दे काफी सवाल जेडे ने वीडियो से उत्ते पुछे जा रहे ने इन्ना ने पुछे जी साच्छरी काल मानपिरपा जी मैं कॉंस्टेबल ना पंजाब पुल्स दोहजार उनी दा परती हैं दस हजार तन खाते हैं दस सानू किनी सेरली मिलेगी ते न्यू ते प्रॉबेशन वाले मुंडियां दा सवाल है दोस्तो जेडे कॉंस्टेबल्स ने पंजाब सरकार दे हो बत्ती सो दे ग्रेट पे दे विचने जेकर तुसी दोहजार ग्यारा बारा या उस तो बाद परती होया हो ता सिद्धी जी गाल्ले है कि तो अडिली दोप 375 पे मिलन गे प्रॉबेशन तो बात ओडी जडी नमी बेसिक है ओ ती हजार 375 हो जेगी ते जड़ा भी उस वक्त डी है चारे लगेगा तो उस मताबक जडी यह तनखाद दिती जावेगी उन्हों दोस्तो दोपाइंट पच्चीदे फेक्टर नाल असी बहुत बार दास चुके हैं कि कोई फैदा जड़ा है मलाजम नहीं हो रहा दोस्तों कोशिच किती है कि मैक्सिमम जड़े कॉमन सवाल ने उन्हों लेके एक वीडियो बना दी है क्योंकि एस सवाल सानु बार बार पुछे जा रहे हैं सी आशा कर देया दोस्तों कि एस तरह दी वीडियो अनु सपोर्ट कर दे लिए चैनल भी सब्सक्राइब कर देयो ते बेल आइकन भी जुरूर दब देयो हूं तुसी जोईन बटन प्रेस करके इस चैनल दे मेंबर बन सकते हूं चैनल दे मेंबर ज लेही कुछ एक्स्क्लूजिव बेनिफिट्स ने तुसी साथे नाल नीजी तोरते गल बात भी कर सकते हूं जुड़े रहों मिलने अगली वीडियो दिविच तनवाद